हेलो दोस्तों, तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि सैमसंग टीवी में आप इंटरनेट को कैसे कनेक्ट कर सकते हो, कैसे चला सकते हो। मैं आपको यहाँ पे अभी दिखा देता हूँ। ये जो सैमसंग टीवी है इसमें हम इंटरनेट अभी यूट्यूब जैसे है कि ओपन करके देख लेते हैं। तो जैसे हम यूट्यूब पे ओपन करते हैं, यहाँ पे देखिए लिखा देता है एरर है, मतलब आपको यहाँ पे इंटरनेट कनेक्ट नहीं हो रखा, आपको कनेक्ट करना है। तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में पूरा लास्ट तक दिखाऊंगा कैसे सारा कुछ होगा और इस टीवी में अभी इंटरनेट चलेगा और मैं यूट्यूब भी यहाँ पे चला लूँगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो ट्रबल शूट आ रहा है ना उस पर आपको ओके कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या आ रहा है, स्मार्ट हब कनेक्शन टेस्ट, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है नेटवर्क सेटिंग में। यहाँ पे देखिए नीचे आ रहा है ना नेटवर्क सेटिंग, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जब इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आ रहा है वायरलेस, वायर्ड और मोबाइल। तो हम यहाँ पे अभी अपना जो वाईफाई है मेरे पास वो हम अभी यहाँ पे कनेक्ट करेंगे, तो हम वायरलेस पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए जो भी यहाँ पे इंटरनेट शो हो रहा है उसमें से हम किसी एक पे क्लिक करके उसको यहाँ पे हम कनेक्ट करने वाले हैं। तो चलिए हम यहाँ पे पहला वाला को सिलेक्ट करते हैं। और यहाँ पे जब आप सिलेक्ट करोगे अपना वाईफाई का, जो भी आपके घर में होगा वाईफाई, उसका नाम आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको उसका पासवर्ड यहाँ पे डालना है। तो चलिए हम यहाँ पे वाईफाई का पासवर्ड डाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम पासवर्ड अभी पूरा डाल चुके हैं। उसके बाद आप जैसे ही आप पासवर्ड डाल लोगे, यहाँ पे देखिए डन का एक ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो आपको डन पे जाके रिमोट से ओके कर देना है। अब हमारा जो वाईफाई है यहाँ पे टीवी से कनेक्ट होने लग जाएगा। आपके सामने यहाँ पे हम सब कुछ किए हैं। अभी ये देखिए अभी कनेक्शन यहाँ पे होने वाला है। और ये देखिए वायरलेस कनेक्शन, ओके, यहाँ पे देखिए टिक लग चुका है और हमारा जो इंटरनेट है वो इस टीवी में चल चुका है। देखिए successful, your TV is connected to the internet. तो बहुत ही आसान तरीका था और हमारे टीवी में अब इंटरनेट कनेक्ट हो चुका है। अब हम आपको वापस से दिखाते हैं एग्जिट करके। और अब हम वापस आ गए हैं यूट्यूब पे और यूट्यूब को हम अभी ओपन करके आपके सामने देखने वाले हैं। तो यहाँ देखिए जैसे हम यूट्यूब ओपन करेंगे हमारा जो टीवी है ये ओपन हो रहा है, यूट्यूब चल रहा है। इसका मतलब ये हो गया कि हमारा जो टीवी में इंटरनेट कनेक्ट हो चुका है। ये देखिए सारा कुछ यहाँ पे आ चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने टीवी में इंटरनेट कनेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.